Hello everyone, कैसे हो आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में जानेंगे SBI card application का यूज़र नेम और password अगर आप भूल गए हैं तो password और यूज़र नेम को कैसे recovery करते हैं। यहाँ पे मैं आपको लाइव डेमो के साथ step by step complete video दिखाने वाला हूँ। और अगर आप YONO SBI का username और password भूल गए हैं, इसके ऊपर मैं वीडियो बना दिया हूँ। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ से जाके वीडियो को वॉच कर सकते हैं। और अभी तक आपने हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साइड में बेल आइकन को दबा करके ऑल पे क्लिक कर लें। इसी तरह हम आपके लिए बैंकिंग से रिलेटेड वीडियो लाता रहूँगा। तो टाइम को ना वेस्ट करते हुए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले आप SBI card application को प्ले स्टोर से इंस्टॉल करेंगे और एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। Friends, SBI card application का username और password भूल गए हैं तो किस तरह से रिकवर किया जाता है, आपको यहाँ पे मैं लाइव डेमो दिखाने वाला हूँ। आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा फॉरगेट लॉगिन डिटेल्स, आप इस पर क्लिक करेंगे। इस पर मैंने यहाँ पे क्लिक कर दिया। नेक्स्ट आपको यहाँ पे SBI credit card का नंबर आपको यहाँ पे इंटर कर देना है। तो चलिए यहाँ पे मैं नंबर इंटर कर देता हूँ। इसके बाद आपको यहाँ पे सीवीवी नंबर इंटर कर देना है। क्रेडिट कार्ड के पीछे आपको नंबर देखने को मिल जाता है। इसके बाद अब आपको यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करना होगा। इस कैलेंडर वाले ऑप्शन पे क्लिक करके अपना डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे सबसे पहले आप डेट सेलेक्ट करेंगे, इसके बाद मंथ और यहाँ पे ईयर सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको यहाँ पे जनरेट ओटीपी पे क्लिक कर देना है। आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा, ओटीपी आप यहाँ पे इंटर करेंगे और ओटीपी नहीं आता है तो आपको यहाँ पे रीसेंड ओटीपी पे क्लिक कर देना है। दोबारा ओटीपी आपको मिल जाएगा और कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं SBI card application का यूजर नेम रिकवर हो चुका है। प्राइवेसी के लिए मैंने इसको ब्लर करके रखा है। और अगर आप यहीं से लॉगिन होना चाहते हैं तो आपको टेक मी टू लॉगिन पे क्लिक करके आप लॉगिन हो सकते हैं। और अगर आप password भी भूल गए हैं, एक न्यू password क्रिएट करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे न्यू password पे क्लिक करके अपना एक न्यू password यहाँ पे क्रिएट कर लेना है। password जो भी आप क्रिएट करेंगे, upper case, lower case, number, special character, यहाँ पे इस तरह से आप यहाँ पे password क्रिएट करेंगे। Friends, SBI card का मैं password भी भूल गया हूँ। चलिए यहाँ पे एक नया password क्रिएट कर लेते हैं। आप जो भी password क्रिएट करेंगे स्ट्रॉन्ग रहना चाहिए। इसके बाद यहाँ पे आपको अपडेट password पे क्लिक कर देना है। आप यहाँ पे देख सकते हैं password सक्सेसफुल क्रिएट हो गया है। इसके बाद आपको टेक मी टू लॉगिन पे क्लिक कर देना है। आपने जो यूज़र नेम रिकवर किया है उस यूज़र नेम को आपको यहाँ पे फिल कर देना है। इसके बाद आपको इस एरो मार्क पे क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पे password फिल कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। आपके सामने नेक्स्ट पेज ओपन हो जाता है। अगर आप SBI card application को इस डिवाइस के साथ लिंक करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे इस ऑप्शन को यहाँ पे इनेबल कर देना है। इनेबल करने के बाद आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा, ओटीपी आप यहाँ पे इंटर करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पे लिंक डिवाइस पे क्लिक कर देना है। तो चलिए यहाँ पे हम ओटीपी को इंटर कर दिया। इसके बाद यहाँ पे हम लिंक डिवाइस पे क्लिक कर दिया हूँ। यहाँ पे आपको टर्म ऑफ सर्विस को एक्सेप्ट कर लेना है। इसको आपको यहाँ पे रीड कर लेना है। स्क्रॉल डाउन करेंगे। स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको यहाँ पे एक चेक बॉक्स देखने को मिलेगा। इस चेक बॉक्स को टिक करेंगे।
और आपको यहाँ पे एक्सेप्ट पे क्लिक कर देना है। और अगर आप SBI card application में फिंगरप्रिंट इनेबल करना चाहते हैं तो आप इनेबल टच आईडी पे क्लिक करके फिंगरप्रिंट इनेबल कर सकते हैं और इनेबल नहीं करना चाहते हैं तो आपको not now पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे, फिर से आपको यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं SBI card application open हो गया है। इस तरह से आप SBI card application का username और password रिकवर कर सकते हैं। आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो कर दीजिए लाइक, और अगर आपको वीडियो नहीं पसंद आया वीडियो कर दीजिए डिसलाइक। और अगर आपको हमारा चैनल पसंद आया, चैनल से आपको कुछ नॉलेज मिलता है तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे फ्रेंड्स, चलते हैं, बाय बाय, टेक केयर।